हेलो दोस्तों, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नाश्ते की एक और नई रेसिपी लेके आई हूँ, जो झटपट बन जाती है, खाने में भी बहुत टेस्टी है और टेस्टी के साथ हेल्दी भी है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और आने वाले नए वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने के लिए मैंने लिया है एक बाउल में 1 कप चावल का आटा और साथ में देंगे कुछ सब्जी, एक चम्मच, एक से दो चम्मच कटी हुई प्याज, दो कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा गाजर, इसे मैंने बारीक से घीस लिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ता और देंगे साथ में Chilli Flakes और देंगे हाफ इंच कुटी हुई अदरक। आपके पास जो सब्जी हो आप वही डालें। थोड़ा सा नमक, हाफ टी स्पून जीरा और हाफ टी स्पून अजवाइन, इसे मैंने हाथ में क्रश करके डाला है। अब सभी चीज़ों को चम्मच से मिला देंगे, अच्छे से मिलाएंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के चावल के आटा को गूँथ लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। और जैसे आप पानी डालें थोड़ा हाथ से दबा के टाइट करते जाए। चूँकि नमक डाला है तो, तो सब्जी भी थोड़ा पानी छोड़ेगा, तो आप एक बार में ज़्यादा पानी ना डालें। एकदम टाइट से डो बनाना है। मिक्सचर थोड़ा सूखा ही रहे तो ही ठीक है। इसी तरह से एक टाइट डो बनाना है। अब इसे पाँच मिनट के लिए कवर करके ढक देंगे ताकि जो सब्जियों में मॉइस्चर है मिक्स हो जाए आटे के साथ। अब पाँच मिनट बाद इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। देखिए अब पानी की ज़रूरत नहीं है, जो एक्स्ट्रा सब्जी से पानी निकला था उसी से आटा मुलायम हो चुका है। डो हमारा तैयार है। अब हम नाश्ता बनाएंगे। पहले हम बेलन के ऊपर में थोड़ा सा तेल लगाएंगे। आप प्लेट या थाली के ऊपर भी कर सकते हैं। अब हाथ में थोड़ा सा लोई काटेंगे डो से और इसी तरह फैलाएंगे हल्के हाथों से, ना ज़्यादा मोटा ना पतला करना है, मीडियम साइज़ का बनाइए तो ही अच्छा लगता है। अब एक चम्मच या इसी तरह से कलछी के साइड से उसको अच्छा शेप देंगे।
अब पैन में दो चम्मच तेल गरम करेंगे और हल्के हाथों से रखेंगे। गैस का फ्लेम को लो कर देंगे और उसे कवर करके दो मिनट सेक लेंगे। जब ये नीचे से अच्छी तरह से सीख जाए तो अपने आप किनारे छोड़ देंगे, तब उसे पलट देना है। दो मिनट हो चुका है। देखिए किनारे छोड़ने लगा है। अब इसे चम्मच से पलट के दूसरे साइड भी सेक लेंगे। इसे बनने में एक से दो मिनट ही लगता है। बहुत जल्दी बन जाती है, पर इसे लो फ्लेम में ही पकाना है ताकि अंदर कच्चा ना रहे। देखिए मेरे एक रोटी बन चुकी है, इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। पैन में फिर से दो चम्मच तेल डालेंगे। अब दूसरा भी इसी तरह से सेकेंगे। कवर करके रखेंगे दो मिनट लो फ्लेम पर। देखिए किनारे छोड़ने लगा है। अब इसे पलट देंगे, दूसरे साइड भी सेक लेंगे। दो मिनट हो चुका है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत ही क्रिस्पी होती है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह मैंने चार रोटी बनाई है। एक कप आटे में चार रोटी बना है। आप धनिया की चटनी हो या टमाटो की चटनी किसी के भी साथ खाइए, आपको अच्छा लगेगा। आप एक बार ज़रूर बनाइए। तो दोस्तों, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अच्छे लगे तो एक लाइक करें और नए वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।